Kids, how are you all? I hope you all will be fine and enjoying your study at home. Student, firstly, take out your book and open page number 4. As you all know, हम लोगों ने कल की वीडियो में एक्सरसाइज 1.2 सॉल्व कर आ, किया था उसमें क्वेश्चन नंबर वन और टू को सॉल्व किया है। तो आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे बच्चों ने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर दिया था counting five digit number on number line. तो बहुत सारे बच्चों ने इसे किया है सॉल्व और बिल्कुल करेक्ट किया है। इसमें करना क्या है, जिन बच्चों ने नहीं किया वो ध्यान से आप देख लेंगे। आपको यहाँ पर सिंपल काउंटिंग राइट करनी है। ओके, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड, फिर twenty thousand one, twenty thousand two, तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड। अब यहाँ पर क्या राइट कर देंगे आप, इधर लिख देती हूँ मैं twenty thousand three. Okay, twenty thousand three हो जाएगा इस प्लेस पर, और यहाँ क्या हो जाएगा twenty thousand four, twenty thousand five, twenty thousand six. ऐसे ही आपको काउंट करके लास्ट तक राइट करना है। ओके, एंड सिंपली आपको सेम यहाँ पर यही चीज़ रिपीट करना है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ two twenty thousand two hundred five, फिर लिखा हुआ twenty thousand two hundred six, then next number क्या हो जाएगा twenty thousand two hundred seven. यहाँ राइट करेंगे, यहाँ क्या हो जाएगा twenty thousand two hundred eight. ऐसे क्या करेंगे आप, काउंट करते चले जाएंगे और सिंपल नंबर लाइन पर शो कर देंगे। ओके, अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे, यहाँ पर भी सेम वर्क करना है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा। यहाँ पर आपको क्या करना है, स्किप काउंटिंग। स्किप काउंटिंग का मतलब होता है आप आ, कुछ नंबर छोड़कर आगे काउंट करते हैं। जैसे यहाँ पर आपको कितने नंबर स्किप करने हैं, टू टू नंबर्स को स्किप करना है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे fifteen thousand eight hundred two, next है fifteen thousand eight hundred four. तो यहाँ पे टू से क्या आ गया, फोर आ गया। दो नंबर का यहाँ पे चेंज हुआ ना, दो नंबर ज़्यादा आ गया यहाँ पर। फिर क्या करेंगे, यहाँ पर आप राइट करेंगे fifteen thousand four hundred six, क्या आ जाएगा यहाँ पे fifteen thousand eight hundred six, यहाँ पर राइट कर देंगे। टू टू नंबर स्किप करके हमें राइट करना है। नेक्स्ट नंबर पे क्या करेंगे, fifteen thousand eight hundred eight आ जाएगा, फिर fifteen thousand eight hundred ten. ऐसे ही आपको काउंट करना है। क्लियर हो गया। सेम वर्क आपको यहाँ करना है, बस आपको यहाँ पे जो काउंटिंग करनी है वो थ्री थ्री नंबर्स के लिए करनी है। ठीक है ना, हो जाएगा बिल्कुल ये।
यहाँ पे ट्वेंटी नाइन थाउज़ेंड थ्री है, ट्वेंटी नाइन थाउज़ेंड सिक्स है। नेक्स्ट नंबर क्या आ जाएगा यहाँ पे? ट्वेंटी नाइन थाउज़ेंड नाइन। फिर इसके बाद का नंबर क्या आ जाएगा? थ्री और इंक्रीज करना है, twenty nine thousand twelve. Clear हो रहा है? नेक्स्ट देखो यहाँ पे आपको यहाँ पे फाइव नंबर इस बार स्किप करने हैं, फाइव नंबर स्किप करने हैं। यहाँ पे ninety five thousand five hundred five, ninety five thousand five hundred ten. तो नेक्स्ट नंबर क्या हो जाएगा? Ninety five thousand five hundred fifteen. यहाँ पर क्या आ जाएगा? Ninety five thousand five hundred fifteen यहाँ पर राइट करेंगे आप, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या हो जाएगा? Ninety five thousand five hundred twenty. ऐसे ही आप लोग राइट करते चले जाएंगे। तो चलिए अब आज न्यू टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं न्यू एक्सरसाइज के लिए। तो आपको यहाँ पे क्या पढ़ना है? कंपेयरिंग फाइव डिजिट नंबर्स। तो हम लोग फाइव डिजिट नंबर को कंपेयर करना सीखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट रूल है, इसमें क्या है, हम लोग जिस नंबर में जितनी ज़्यादा डिजिट आएंगी वो नंबर बड़ा हो जाएगा। जैसे यहाँ पर फाइव डिजिट नंबर है और यहाँ पर फोर डिजिट नंबर है, तो आप सिंपल क्या कह सकते हैं, ये नंबर हमारा ग्रेटर होगा। क्लियर हुआ? पहला तरीका तो ये है कि अगर जिस नंबर में ज़्यादा डिजिट आएंगी वो नंबर बड़ा हो जाएगा। अब नेक्स्ट रूल पर चलते हैं। बाय the way दोनों डिजिट के नंबर सेम आ जाते हैं। अब क्या करेंगे हम, दोनों में ही फाइव फाइव डिजिट आ गए हैं। ओके, अब यहाँ हमें क्या करना है, देखिए कितने डिजिट हैं, one two three four five, one two three four five, दोनों में फाइव हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट नंबर को कंपेयर करते हैं। अगर फर्स्ट नंबर किसी का बड़ा हो जाता है तो वो नंबर क्या मान लिया जाएगा, बड़ा मान लिया जाएगा, ठीक है, वो नंबर ग्रेटर हो जाएगा। नेक्स्ट रूल क्या हो सकता है, नेक्स्ट तरीका हो सकता है, अगर फर्स्ट नंबर दोनों के इक्वल आ जाते हैं तो क्या करेंगे हम लोग, जैसे इसमें प्रॉब्लम में देखिए दोनों में ही फर्स्ट नंबर फोर हो गया, तो फिर हम लोग नेक्स्ट नंबर को कंपेयर करेंगे, सेकंड नंबर को कंपेयर करेंगे, जिसका सेकंड नंबर ग्रेटर हो जाएगा वो नंबर ग्रेटर मान लिया जाएगा। क्लियर हुआ? लेकिन अगर अब सेकंड नंबर भी हम लोगों का इक्वल आ जा रहा है, then क्या करेंगे, then हम थर्ड नंबर चेक करते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर फाइव भी फाइव के इक्वल हो गया, थ्री थ्री के इक्वल हो गया, तो अब हम नेक्स्ट नंबर पर मूव करेंगे और हम थर्ड नंबर चेक करेंगे, ठीक है। ऐसे ही अगर थर्ड नंबर भी इक्वल हो जाता है तो हम फोर्थ चेक करेंगे, फोर्थ भी इक्वल हो जाएगा तो हम फिफ्थ डिजिट चेक करेंगे। ऐसे ही कंपैरिजन किया जाता है। क्लियर हो गया I think सबको। तो आप लोगों को आज होमवर्क में करना क्या है, एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री।
ठीक है? एक्सरसाइज 1.3 में ये क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट आपको करना है, फिर आपको क्वेश्चन नंबर सेकंड एंड इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड। आप सब लोग इसका स्क्रीन शॉट अच्छे से ले लीजिएगा, वरना सबके पास बुक तो होगी ही, तो सारे बच्चे अपने बुक में ये वर्क करेंगे, कोई भी इसे कॉपी में नहीं करेगा। ठीक है, आपको स्क्रीनशॉट लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सबके पास बुक होगी, तो आप सब लोग इसे सिर्फ बुक में करेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब नेक्स्ट टॉपिक आपका स्टार्ट हो रहा है असेंडिंग एंड डिसेंडिंग ऑर्डर। अब ये टॉपिक हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके।